Hello my lovely viewers, we explain all आपका स्वागत करता है एक और नई मूवी के साथ। और आज मैं आप लोगों के लिए जिस मूवी को लेकर आई हूँ वो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी, क्या सच में आने वाला फ्यूचर ऐसा हो सकता है? हाँ, तो एंड तक बने रहिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, इस मूवी में आपको ये दिखाया जाता है कि ह्यूमंस फ्यूचर में कैसे हो सकते हैं, उनकी फीलिंग, उनका खाना, उनका आर्ट, उनकी ब्यूटी या फिर वो कैसे दिख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आखिर इस मूवी में दिखाया क्या गया है। फिल्म की शुरुआत में बहुत समय बाद आने वाले फ्यूचर को दिखाया जाता है, जिसमें एक छोटे बच्चे ब्रेकन को दिखाया जाता है जो कि एक समुद्र के किनारे बैठकर खेल रहा होता है। तभी उसकी मॉम जूना उससे कहती है कि नीचे पड़ी हुई किसी भी चीज को मत खाना। उसके बाद ब्रेकन घर आ जाता है और ब्रश करने लगता है, पर ब्रश करते करते वो अचानक से वहाँ रखे डस्टबिन को खाने लगता है। उसकी मॉम जूना उसे ऐसा करते हुए देख रही होती है। थोड़ी देर बाद ब्रेकन सो जाता है और जूना उसका सांस रोककर उसे मार डालती है। अब यहाँ ये सब क्या चल रहा है ये आपको आगे मूवी में पता चल जाएगा। उसके बाद जूना रोते हुए किसी को कॉल करती है और उससे कहती है कि मेरे पति लैंग को उसके बेटे की लाश लेने के लिए भेज दो। फिर लैंग को दिखाया जाता है जो कि अपने घर आ जाता है। वहाँ जूना घर से भाग चुकी होती है। लैंग ब्रेकन की डेड बॉडी देखकर रोने लगता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि एक अजीब से बेड पर सोया होता है। उस आदमी का नाम सोल टेंसर होता है। तभी वहाँ कैप्रिस नाम की एक लड़की आती है और सोल टेंसर को उठाती है। कैप्रिस एक आर्टिस्ट होती है जो कि सोल के साथ परफॉर्मिंग आर्ट के शो करती है। साथ ही वो दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि सोल टेंसर और उस जैसे कुछ लोगों के अंदर न्यू ऑर्गन्स डेवलप होते हैं और उनके डेवलपिंग प्रोसेस के वक्त बॉडी में एक अजीब सा पेन होता है जिसको कंट्रोल करने के लिए अजीब तरह के बेड मदद करते हैं। साथ ही इस तरह के लोगों को नॉर्मल खाना खाने में भी बहुत प्रॉब्लम होती है, जिसके लिए एक स्पेशल चेयर भी बनाई गई है जो कि पेन के वक्त मूवमेंट करती है। यहाँ सोल टेंसर कैप्रिस को उस बेड को ठीक करने के लिए टेक्नीशियन बुलाने को कहता है क्योंकि उसके बेड के सॉफ्टवेयर में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी और इन सब चीजों को एक ऑर्गेनाइजेशन बनाती है जिसका नाम लाइफ फाउंडवेयर होता है। उसके बाद सोल और कैप्रिस ऑर्गन रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में जाते हैं जो कि ह्यूमंस में उगने वाले न्यू ऑर्गन्स को स्टोर करते हैं और वो ह्यूमंस ऑर्गन्स पर टैटू बनाते हैं जिसे ऑर्गन ट्रेडमार्क भी कहा जाता है, जो कि उस ऑर्गन के मालिक का ट्रेडमार्क होता है। वहाँ पर सोल और कैपलेस विपिट और टिमलिन से मिलते हैं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि जिन लोगों के अंदर भी ये न्यू ऑर्गन्स बनते हैं उनके ऑर्गन्स के पूरे डेवलप हो जाने के बाद उनकी बॉडी में कोई पेन नहीं होता वो किसी भी तरह के दर्द को महसूस नहीं करते, जो कि एक नॉर्मल बात नहीं है जिसे सरकार रोकना चाहती है। फिर विपिट और टिमलिन सोल टेंसर के न्यू डेवलपिंग ऑर्गन को चेक करते हैं और उस पर टैटू या कह सकते हैं कि टैटमार्क बना देते हैं। अब सोल और कैप्रिस घर वापस आ जाते हैं और वो आपस में बात करते हैं। कैप्रिस कहती है कि मुझे विपिट और टिमलिन कुछ ठीक नहीं लगे क्योंकि सोल ने पहली बार टैटमार्क किया था, तो कैप्रिस को इस बात की चिंता थी कि कहीं वो टैटू उसके ऑर्गन को इफेक्ट ना कर दे। तभी उनके घर पे बस्ट और राउटर आती है जो कि उस बेड को ठीक करने के लिए आई थी। वहाँ बस्ट एक सार्क मशीन को देखती है जिसे ऑटोप्सी के लिए काम में लाया जाता है, पर अब कंपनी ने उसे बनाना बंद कर दिया था। वो दोनों कैप्रिस से पूछती है कि ये तुम्हारे किस काम आती है, जहाँ वो बताती है कि यही मशीन हमारी परफॉर्मिंग आर्ट का मेन इक्विपमेंट है। अगले सीन में दिखाया जाता है कि सोल और कैप्रिस की लाइव परफॉर्मेंस चल रही होती है। यहाँ सोल सार्क मशीन में लेटा हुआ होता है और कैप्रिस एक रिमोट जैसी मशीन की मदद से उसकी सर्जरी करके न्यू ऑर्गन्स को निकाल देती है। यहाँ हमें पता चलता है कि सोल अपने न्यू ऑर्गन्स को इसलिए निकाल देता है ताकि उसकी खुद की जान को खतरा ना हो, क्योंकि इन न्यू ऑर्गन्स के फंक्शन अभी तक किसी को भी पता नहीं थे। यहाँ पर विपिट और टिमलिन को भी दिखाया जाता है जो कि यहाँ इस आर्ट परफॉर्मेंस को देखने आते हैं, जबकि यहाँ आना उनके रूल्स के खिलाफ है। टिमलिन सोल टेंसर के पास आती है और उससे कहती है कि ये सर्जरी तो न्यू इंटीमेट टाइप की चीज है और मैं भी इस चीज को एक्सपीरियंस करना चाहती हूँ। वहीं लैंग भी इस जगह आया था जो कि सोल टेंसर पर नजर रखे हुए था। वो एक टेबल पर अपनी खाई हुई चॉकलेट को रख देता है जिसे वहाँ खड़ा एक आदमी खा लेता है और वो मर जाता है। अब ये आदमी क्यों मर जाता है ये आपको जल्दी पता चल जाएगा। अब डिटेक्टिव कोप को दिखाया जाता है जो कि गवर्नमेंट के लिए काम करता है। वो विपिट और टिमलिन से सोल के बारे में पूछता है। वो उसे बताते हैं कि सोल अपने ऑर्गन्स और टैटू को एक आर्ट की तरह दिखाता है। उसके बाद वो कॉप को सोल के ऑर्गन्स के फोटोज भी दिखाते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि इस दुनिया में अब ह्यूमन बॉडी ही सबसे बड़ा आर्ट बन गया है, जिसमें लोग अपने न्यू ऑर्गन्स या अपनी बॉडी के साथ experiment करके आर्ट परफॉर्मेंस दिया करते हैं, जिसे लाइव देखने ऑडियंस भी आती है। वहीं अब एक अजीब से आदमी को दिखाया जाता है जिसने अपने पूरे शरीर पर कान उगा लिए थे। इसे देखकर यहाँ हमें पता चलता है कि इस फ्यूचर की दुनिया में लोगों में अपने आप को अलग दिखाने के लिए एक चुलसी मची हुई है और लोग अपने ऊपर अजीब से experiment करने में लगे हुए हैं। जैसे कि इन लोगों को ही देख लो जो एक दूसरे को काट कर खुद को प्लेजर दिए जा रहे हैं। इन लोगों को दर्द का एहसास तो होता ही नहीं है, इसलिए इन्हें खुद को हर्ट करके ही प्लेजर मिलता है।
वहीं सोल अपने घर जा रहा होता है। रास्ते में उसे लैंग मिलता है। वो सोल को अपने बेटे के मरे हुए शरीर पर ऑटोप्सी करने को कहता है, वो भी सोल के लाइव शो पर, जिससे उसका शो और भी फेमस हो जाएगा। सोल उससे इस बारे में सोचने के लिए कुछ टाइम माँगता है और वहाँ से चला जाता है। और अपने घर आकर सोल कैप्रिस को लैंग के ऑफर के बारे में बताता है। वो दोनों लैंग से मिलकर उसके बच्चे की डेड बॉडी को देखने का डिसाइड करते हैं। वहीं दिखाया जाता है कि सोल को अब खाना खाने में भी बहुत प्रॉब्लम होने लगती है। उसके बाद सोल कैप्रिस की बॉडी पर कट लगाकर उसे प्लेजो देता है और फिर खुद भी उसे ज्वाइन कर लेता है। फिर वो दोनों अपने शरीर पर कट लगाकर एक दूसरे को प्लेजो देते हैं। आगे दिखाया जाता है कि रात को सोल कॉप से मिलने जाता है। यहाँ पर सोल कॉप के लिए अंडरकवर काम करता है, जिसके बारे में उसकी पार्टनर कैप्रिस भी नहीं जानती है। सोल कॉप को बॉडी पर experiment करने वाले लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, क्योंकि गवर्नमेंट बॉडी के साथ छेड़छाड़ करने की एक्टिविटी को क्राइम मानती है। और ये तो आप मूवी के टाइटल में भी देख ही सकते हो, जिसका नाम क्राइम ऑफ द फ्यूचर है। यहाँ पर सोल कॉप को लैंग और उसके बच्चे के बारे में बताता है और कॉप से कहता है कि मुझे बच्चे की माँ जूना से मिलना है और मुझे पता है कि तुम जानते हो कि वो कहाँ है। मैं उससे ये जानना चाहता हूँ कि आखिर उसने अपने बेटे को ही क्यों मार डाला। साथ ही सोल कॉप को एक डॉक्टर नेसेटियर के बारे में भी बताता है। उसके बाद सोल डॉक्टर नेसेटियर से मिलने जाता है। यहाँ पर डॉक्टर नेसेटियर सोल को उसके पेट पर एक जिपर लगाने का सुजेशन देता है ताकि वो अपने ऑर्गन्स का और अच्छे से ख्याल रख सके और सोल भी इसके लिए तैयार हो जाता है। घर आकर सोल कैप्रिस को वो जिपर दिखाता है, जिसे देखकर कैप्रिस को एक सेक्सुअल अपील फील होती है और वो उस जिपर के साथ इंटीमेट एक्टिविटी करने लगती है। अब अगले दिन सोल जूना से मिलने उसके पास जाता है, जो कि एक जेल में थी, और उससे उसके बेटे के बारे में पूछता है। जूना उससे कहती है कि वो एक इंसान नहीं था, वो प्लास्टिक खाता था और उसके मुंह से सफेद रंग की एक लार टपकती रहती थी, वो तो एक क्रीचर की तरह था। जूना कहती है कि उसे मेरे पति ने ही ऐसा बनाया था, मेरा पति और उसके सारे दोस्त भी उसी की तरह है जो प्लास्टिक को खाते हैं और मुझे मेरे बेटे की मौत का कोई रिग्रेट नहीं है। उसके बाद लैंग को दिखाया जाता है जो कि एक फैक्ट्री में आता है। वो और उसके दोस्त वहाँ पर उस चॉकलेट को बनाने का काम कर रहे होते हैं जिसे लैंग खाता है। लैंग वहाँ पर अपने दोस्तों को काम जल्दी खत्म करने को कहता है और उन्हें बताता है कि मैं बहुत जल्दी अपने बेटे की ऑटोप्सी करवाने वाला हूँ, जिसके बाद दुनिया उन्हें समझ सकेगी। वहीं कैप्रिस एक लेडी के शो में जाती है। वहाँ पर वो लेडी अपने चेहरे पर experiment करती है। कैप्रिस उसकी सर्जरी देखकर उससे बहुत अट्रैक्ट होती है और वो भी अपने चेहरे पर सर्जरी करवा लेती है। उसके बाद सोल और कैप्रिस को लैंग के घर पर दिखाया जाता है।
यहाँ वो उसके बेटे की डेड बॉडी को देखने आए होते हैं। लैंग उन्हें ब्रेकन की डेड बॉडी दिखाता है। यहाँ पर सोल लैंग से कहता है कि तुम अपने बेटे की ऑटोप्सी पुलिस से भी करवा सकते हो। तब लैंग उससे कहता है कि नहीं, वो लोग सब चीजों को दबा देंगे और मैं ये सब लोगों के सामने करना चाहता हूँ, क्योंकि लैंग लोगों के सामने आज के ह्यूमंस की ईटिंग प्रॉब्लम का सॉल्यूशन रखना चाहता है, क्योंकि आज के टाइम में सोल जैसे लोग ठीक से खाना भी नहीं खा सकते। लैंग सोल से कहता है कि मेरे और तुम्हारे जैसे लोग इस दुनिया के हर एक कोने में हैं और मैं उनकी लाइफ आसान करना चाहता हूँ, जिससे कि हम भी अपनी जनरेशन को बढ़ा सके। यहाँ पर लैंग सोल को वो चॉकलेट खाने को देता है, पर सोल इस वक्त उसे लेने से मना कर देता है क्योंकि उसे लैंग पर विश्वास नहीं था। अब रात को सोल कॉप से मिलता है और उसे लैंग और उसके दोस्तों के बारे में बताता है। कोप सोल से उसके ग्रुप का पता लगाने को कहता है और कोप उसे बताता है कि लैंग और उसके दोस्त एक प्लास्टिक से बनी चॉकलेट कैंडी बना रहे हैं जिसे नॉर्मल इंसान नहीं खा सकता, उसे सिर्फ इवॉल्व हो गए ह्यूमंस ही खा सकते हैं। अब दोस्तों यही कारण था कि उस दिन सोल के शो में वो आदमी लैंग की चॉकलेट को खाकर मर गया था, क्योंकि वो एक नॉर्मल ह्यूमन था। यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि यहाँ पर अभी सारे ह्यूमंस इवॉल्व नहीं हुए हैं, धीरे-धीरे लोग इस एवोल्यूशन की तरफ बढ़ रहे हैं, जबकि गवर्नमेंट ऐसा नहीं चाहती। वहीं डॉक्टर नेसेटियर को दिखाया जाता है जो कि खाना खा रहे होते हैं। उसके घर पर बस्ट और राउटर आती है। वो डॉक्टर से कहती है कि हम आपकी चेयर को ठीक करने यहाँ आए हैं, पर वो चेयर ठीक करने के बहाने से डॉक्टर नेसेटियर को मार डालती है। अब सोल और कैप्रस फिर से लैंग से मिलने आते हैं। यहाँ पर सोल लैंग से उसके ग्रुप के बारे में पूछता है। लैंग सोल को बताता है कि मैंने और मेरे दोस्तों ने अपनी सर्जरी करवाई है ताकि हम लोग प्लास्टिक और सिंथेटिक चीजों को अच्छे से डाइजेस्ट कर सके, क्योंकि आने वाले समय में खाने की बहुत कमी होने वाली है और इंसानों द्वारा किया गया वेस्ट प्लास्टिक और अदर मटेरियल भी इससे काम आ जाएगा। पर लैंग यहाँ बताता है कि उसका बेटा ब्रेकन नॉर्मली इस एबिलिटी के साथ पैदा हुआ था, उसकी कोई सर्जरी नहीं की गई थी। उसकी ऑटोप्सी लोगों में एक एवोल्यूशन ले आएगी जिससे लोगों को समझ आ जाएगा कि हमारी आने वाली जनरेशन नॉर्मली इस एबिलिटी के साथ पैदा हो सकती है, उन्हें किसी भी तरह की सर्जरी करवाने की जरूरत नहीं है, जिससे ह्यूमंस की ईटिंग प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी और ह्यूमन का फ्यूचर अच्छा होगा। अब नेक्स्ट सीन में ब्रेकन की ऑटोप्सी शुरू हो जाती है, जिसे देखने बहुत सारे लोग वहां आते हैं। वहीं लैंग इसके लिए बहुत एक्साइटेड होता है, पर जैसे ही ब्रेकन की बॉडी को ओपन किया जाता है तो सब लोग देखते हैं कि ब्रेकन के शरीर में सभी ऑर्गन सर्जरी करके डाले गए हैं और उनको प्लास्टिक बचाने के लिए मॉडिफाई किया गया है। उसकी बॉडी में खुद कोई एबिलिटी नहीं है। लैंग ये सब देखकर बहुत दुखी हो जाता है और बाहर जाकर रोने लगता है और इन सब के लिए अपनी वाइफ को दोष देता है कि उसने उसके बेटे की सर्जरी करवाई है। तभी वहाँ पर बस्ट और राउटर आती है और लैंग के सर में ड्रिल मशीन घुसाकर उसे मार डालती है। अब सोल कॉप से मिलने जाता है और गुस्से में उससे ब्रेकन के ऑर्गन्स के चेंज होने के बारे में पूछता है। तब कॉप उसे बताता है कि हाँ ये सच है, ब्रेकन के अंदर पहले से ही प्लास्टिक को कंज्यूम करने की एबिलिटी थी, पर गवर्नमेंट ऐसा नहीं चाहती थी कि लोगों को ये सब पता चले और लोगों में रेवोल्यूशन आए। उन्हें इस बारे में पहले ही पता चल गया था, इसीलिए गवर्नमेंट ने ही ब्रेकन के ऑर्गन्स को चेंज कर दिया था। और ब्रेकन के ऑर्गन्स को चेंज करने वाली और कोई नहीं टिम्बलिन ही होती है, यानी कैप्रिस का शक सही निकलता है। सोल कॉप से पूछता है कि लैंग को किसने मारा। यहाँ कॉप कहता है कि इस बारे में उसे कुछ पता नहीं है, जिससे सोल समझ जाता है कि लैंग ह्यूमैनिटी के लिए सही काम कर रहा था और वो कोप के साथ आगे काम करने से मना कर देता है और वहाँ से निराश होकर चला जाता है। यहाँ हमें समझ आ जाता है कि बस्ट और राउटर गवर्नमेंट के लिए ही काम करती है और डॉक्टर नेसेटियर को कहीं ना कहीं ब्रेकन के बारे में पता था, इसीलिए उन्होंने उसे मार डाला और लैंग को भी मार डाला ताकि ये बात लोगों तक ना पहुंच सके। अब सोल को घर पर खाना खाते हुए दिखाया जाता है, जहां उसे बहुत परेशानी हो रही होती है। तभी कैप्रिस उसके लिए लैंग की बनाई हुई चॉकलेट लाती है और उसे खिला देती है, जिसे खाते ही सोल की चेयर मूवमेंट करना बंद कर देती है, यानी उसकी पेन गायब हो जाती है और सोल उस चॉकलेट को एंजॉय कर पा रहा होता है, जिसकी खुशी उसकी आंखों से आंसू बनकर छलक रही होती है। और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है।